नमस्कार दोस्तों स्वागत थे अंब देख रहे थे अब दिखते हैं पबनुका siam जब होता है तब कौन से इस तलूप बंते हैं आप से निवेदन इस channel को सब्सक्राइब करें दीजी अपना प्यार वीडियो को लाइक करें कमेंट करें सेर करें चलिए शुरू करते हैं पवन का निक्सेपन का रही है वो कैसे होता है यह देखते हैं जब पवन की गती दीमी हो जाती है तो अपने साथ उड़ा कर ला सबसे पहले सेंड डियूं सबसे पहले करते हैं बालू का इस्थोप सबसे पहले सेंड डेने की बालू का इस्थोप वीडियो जो पवन द्वारा उड़ाए गई बालू से निर्मित होते हैं उन्हें बालू का इस्तुप कहा जाता है होम्स मोदिक अनुसार बात करें तो बालू द्वारा निर्मित कोई भी टीला कटा जिसके सिकर होता है सिकर यानि की ऐसा सिकर होता है वो बालू का इस्तुप क्या लाएगा ठीक है बालू का इस्तुप को परकार किया जा सकता है कौन-कौन से देखें समांतर बालु का स्टूप समानांतर जो है समांतर बालु का स्टूप देखें इनको देखें तो इन इस्तिकों की रचना बालू की अधिकता वाले सेत्रों होती जहां बालू अधिक होगी वहां होगी यह वायू की परवा की दिसा के अनुसार समानतर रूप में बनते हैं जैसे जैसे वायू की दिसा होगी उसी के समानांतर बनेंगे उसी के समानांतर बन जिके लेबिया के थार मरुस्तल में पाई जाती है पस्चेमी आस्ट्रेलिया के मरुस्तल में और शहारा के मरुस्तल में पाई जाती है अब देखते हैं अनुप्रस्त बालू का इस्तुफ अगला अनुप्रस्त बालू का इस्तुफ जब लंबे समय तक हवा एक ही दिसा की ओ और चलती है में जैसे कि यह अनोप्रस तो ङे अनुपरस से यह के दिशा मंवा चल रही है तू नहीं है तो अनुपरस वालों को इस तो को निरमान होता है जात buses ciao niew क्यों सबस्टाइय करेल जी एक जाते हैं इन सुस्मां को कि आकरतीrix जो है आकरती अर्ध चनमर होती है अड़ चंद्रा का थिक इस तरीके नहीं की तरीके सर बंतицья एवा उसा होते तो इस परकार का ईहर्द जमा हो हो यह उन्य लगती है इस परकार का आखरते बंति यह नुप्रस्थ बालू का उस्तुब ऑकरती const u इसस्तुपों करचणा जो है गेहरे बालु के फ्रदेशुं में वयू के धीमी गति के बहने से चाहिए अधिक नाट स्कून को की डियut topic का धाल्ल पवन के दिसा थीमा और दूसरी तरफ तेज होता है जिन सहत्रों में पवन तेजиваем इंध के चलती हैं तो वहां यहां की बालू को अपने साहत उड़ा कर अपने पवन अपने बहने की गती के विप्री दिशा में जमा कर देती है तो उपरा वलिक बालू का इस्तुप पुक्रिश्णा होती है बर्खान देखा जाए बर्खान बालू के अर्ध चंद्राकार टीलों को बर्खान कहा जाता है इस परकार के इस्तूप तुर्किस्तान में अधिक संग्या में तुर्किस्तान बर्खान इस्तु भी पवन की अनुप्रस दिशा की और पाया जाते हैं इनस्तुपों के किनारों पर जो बहुत कम पदार्थ जमा हुआ पाया जाता है जब इस जम्में हुए पदार्थ को पवन अपने साथ उड़ा कर ले जाती है तो इस्तुपों के सिंग की आकार की आकरती बन जाती है बरकान इस्तुपों के जो सिंग की आकरती है वो बन जाती है ठीके सिंग की तरह हवा के बहने की गती में जब बदला होता है तो इस तो बुगा करती बदल जाती है इक सिंग की तरह दिखाई देने लग जाता है इस प्रकार से इनके रसना मूल स्थोपों में परिवर्तन से माना जाता अधिक तर बर्खान जुंड के रूप में पाया जाते यह सबसे अधिक गती से दोसरी स्थान पर गती वियां से जम के वहा जम जाते हैं एसे हवा के अनुरूप जब मरुस्तली सेत्रों में बरकान इदरुदर फैले हुए रहते हैं तो इन्हें पार करने में बड़ी कटना ही होती है सारा के मरुस्तल में बरकानों के बीच में बने मारक को गासी कहते हैं जिन पर कारवा इस्ते रूप से चलते हैं गासी गासी कहते हैं बरकानों के बीच में बने मार को अब देखते हैं लोयस क्या है लोयस देखते हैं लोयस इनको रिच्छतोपन मौदे ने मर्फली सेत्रों में बालू की आंधिया का लोयस के बालू की आंधिया का है जब पवन तेज गती से चलती है तो अपने साथ बहुत सा र जाता है यह उप्षन दे दिया जाएगा यह इनमें से नहीं देगा है अपने साथ बहुत सा रेत और चोटे-चोटे बारिक कंड उड़ा कर ले जाती है जब पहुन के मारग में औरोध आ जाता है तो यह कंड रेत कंड जो है दीरे-दीरे दरातल पर पर परतों के रूप में कर जमा होने लगता इस परकार बारिक कंड वाली मिटी का जमा हो जाता इस रेत का रंग फिला था हलका भूरा होता इस परकार कि जमाव चीन में हांगुनदी के मेदानी शेत्रों आश्टिल्य निडियु जिलेंड में पाए जाते हिम यानि की पानी आता हिम पिकलकर आता उसके साथ जो पदार्थ बाहकर लाता वह उसी तरीके की है यहाँ यह होता है अब देखते हैं सुस्क सेत्रों में अपरदन चक्र को देखते हैं सरु परदन डेवीस ने 1905 में कब डेवीस ने 1905 में परदेशों में अपरदन चक्र की संकल्पना प्रस्तुत की सुस्क अपरदन चक्र एंव पवन जल की समलित किरियाओं का परिणाम होता है यह क्या का है कि सुस्क अपरदन जो होता है एक तुप पवन चक्र होता है पवन जल की दोनों की समलित किरियाओं का परिणाम है दोनो जस्तामें अपर्दन एन एक weddings दोनों साथा चलतेव अपरदन बी होता है यानी अपरदन होता है और पदार्ण का जमाव भी होता रहता है उध्य बागों कि अपरदित तता निम्वागों अब्थों भेशीनों के निर्मान तता निक्सेपन कार्य सी जो पलाया के आसबास बालू का इस्तिपों का निर्मान होता है प्रूडवस्ता देखें अगला है प्रूडवस्ता कौन सी अवस्ता है प्रूडवस्ता प्रूडवस्ता की बात करें इस अवस्ता में अपरदन के कारण परवत जो है पीछ तता निक्सेपन का रिये जो है ती उर्गति से होने लगता है अगली है वर्दवस्ता वर्दवस्ता देखे ओल्ड इस उस्ता में उंचे भाग जो है गिसकर समतल प्राय हो जाते हैं वो कुछ अपरदन रोधी सेले अवसेस के रूप में सामाने सते से उंची इंसेल बर्क के रूप में रह जाती है और इस उस्ता में पवन का जो अफवन का रितना परभावसाली हो जाता है कि समस्द रेगिसानी भाग संप्राय मेदान के रूप में परिवर्थत हो जाता है पेडिमांड की विस्तार और कहीं पेडिमांड मिलकर मिल जाने से जो एक मरू पेनी प्लेन बना देते हैं काविया विकास होता है जिस पर यत्रतत्र इंसेल बर यानी मोन अब देखें लासन ने सुस्क परदंचकर की अंतिमा उस्ता में उत्पन इस्तुल रूफ को पेन-फेन की संग्या दी मैकसन तता एंडरशन ने पेडिमेंट को समेलन के समेलन से उत्पन जलोड सत्य को पेडि पलेन कहा 1950 में 1950 में किंग ने सुस्क पर्देसों में अपर्दन से समंदित जो है पेडी प्लेनेशन की विचारधारा जो पेडी प्लेनेशन की चकरी की विचारधारा की पस्तूत की थी किंग ने पेडी प्लेनेशन की विचारधारा अपर्दन से समंदित सुस्क पर्देसों में ठीक है साधी सेले सेलों की इस तर करम से एक दूसरी के बात होते हैं वहां पर आज समय वर्षा के जल से भरे जो गहरे गड़े या खादर बन जाते हैं जल से गहरे गड़े होते हैं गड़े खादर बन जाती है जो कुछ गड़े होते हैं ठीकिन वहां जल बढ़ जाता तो खादर ब इस तरह की इस्तला करते को उत्काद भूमी कहते हैं उत्री अमेरिका में ब्राइस नेशनल पार्क इसका उदारन है तो ब्राइस नेशनल पार्क इसका उदारन है उत्काद भूमी का उदारन है याद रखना अब चलते हैं आगे प्लाया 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 देखते हैं प्लाया ये अपने इदर वी संदर में पूचा जाता है रेगिस्तानी भागों में परोतों से गिरी हुई बैसिन को बालसन कहते हैं जो रेगिस्तान होते हैं और परोतों के बीच में जो बाग गिरा होता है रेगिस से प्छार क्या जाता है प्लाया में चमझीले नमक केम होने पर उसे अकाली फलेट तता नमक वाला निकसेब जो सेलीना या पर लवनकच कैलाते हैं प्लाय की तश्पाठ उतली तता विस्त्रित होती हैं अब देखते हैं बहादा या पिर बजाड़ा अर्द सुस्क परदेशों में कहीं आसन जलोट पंको के समेलन्स निर्मित एक पीड मांड जलोट मैदान को बजाड़ा या बहादा कहते हैं यह प्राय अर्द सुस्क परदेशों में अंते इस्तली बे भाग को पेडी मंट कहते हैं इनकी रचना अपसे तता नदी अपरदन के द्वारा होती है इन्हें निम्निकरणी मैदन इनकी डिग्रेशनल प्लेन भी कहते हैं परोते अगरभाग की ओर इनका डालती हूँ तता बजाडा की ओर मंद होता है अपरदन से निर्विध होने के कारण इनकी सते विसम होती है पेडिमांट की उत्पती के संदर में मेगी का चादरी बार्ड सिदान लासन का परोते अगरभाग पीछे अटने का सिदान ब्रायन डेवी सार्प गिलोली रिच ब्रेडले किंग एंफ एर का मिस्र सिदान तता ब कमेंट करें सेर करें नमस्कार